उत्रागंड के राजाजी नेशनल पार्क से अब जंगली जानवर और सहरी इलाकों की तरफ रुख करना शुरू कर दिया है हिमाचल परदेश के पाउटा साहिब का एक ऐसा इलाका है जो राजाजी नेशनल पार्क से सटा हुआ है और यहाँ पर आए दिन जंगली जानवर सडकों पर भठकते रहते हैं हाल ही में जंगली हातियों का एक जोड़ा पाउटा साहिब के मुख्य बाजार में रात्री के समय उत्पात मचाते हुए नजराया हाति के जोड़े ने घर के समय बाउटरी को भी तहस नहस कर दिया नवबारस समाचार पाउटा साहिब हिमाचल से नरेंदर सेनी और ये तीन दिन बाद में शेहर के गिनारे वाई पॉइंट के पास भी आ गया है नहीं तो पहले तीन चार महिने पहले भी आये थे उस समय तो इतना नुकसान नहीं करके गए थे इस वार काफी नुकसान करके गए इदर से रोड की तरफ से तंप्री भी आई हुई है इदर से अधर मेरी मैस से बनी भी थी यहां दो एक तुरह संगल तड़वा के बाद ये एक इदरी बैठ ली इसारी तोड़ खोड़ करी रेक तोड़ सारा तोड़ खोड़ करके फिर दरीन की बचार होगी ये सारे दान अब यहां पर सो भी नहीं पर देज नीचे जमना बेख अब यह दुबारा अभी तो चलो ऐसे निगड़ गए हैं कल को हमारे बच्चे या कुछ अब यहां खड़ गए यह देखो यह सामनी गर है क्या कसा है अब यह देखो दान देखो अपर बैठे कितना अफसान करक्ता अब बच्चे चोटे चोटे हैं राज सारे बच्चे ड़गे ओपर बाद यहां खड़े सब्सक्राइब करते हैं कई बार थोड़ा उस रूट से डाइवर्ट करते हैं तो कल जो है सूचना मिली थी मौखे पर टीम अभी गई थी पुलिस के सदस्य भी साथ में थे और और वहां से कुख देडा गया है ग्रामिनों के द्वारा भी देडा गया है और अब कोशिश की जा रहे है कि यमना कर नीचे अक्षेतर है कॉंटा की तरफ इसमें कुछ दिवार बना कर और टैंच बनागर के जैसी भी के माद्यम से कुछ एक क्रियेट किया जाए जिससे कि लिए जला कर दो कि दो क्रूस करें कि जिससे कि बजार के शेतर में आदेज़ है